हाल ही में हम सब प्लास्टिक कप्स के प्रति थोड़ा जागरूक हुए हैं और एक मुहिम चलाई गई है कि प्लास्टिक कप्स से होने वाले ख़तरों के बारे में लोगों को जागरूकता बढ़े और इनका प्रचलन कम हो। प्लास्टिक कप्स ना केवल हमारे पर्यावरण को दूषित करते हैं, लेकिन हमारे साथ ही साथ हमारे स्वास्थ्य के ऊपर भी इनका काफ़ी असर पड़ता है। पिछले कुछ वर्षों में प्लास्टिक कप्स और बोतलों आदि का प्रचलन बहुत तेज़ी से बढ़ा है और हर जगह इनके ढेर देखने को आते हैं। हम सब के लिए ज़रूरी है कि अपने अपने तरीके से हम इनके ख़तरों के बारे में जागरूकता बढ़ाएं और इनके इस्तेमाल को कम करें और जैसा कि पहले हम कप्स और कुल्हड़ आदि प्रयोग करते थे, उन्हीं को दोबारा प्रयोग में उनका प्रचलन बढ़ाएं। हालांकि प्लास्टिक बहुत कन्वीनियंट है, इसको इस्तेमाल करना बहुत आसान है और इस आसानी के कारण ही इनका प्रचलन बढ़ा है कि आपको ना कुछ धोना पड़ता है और हर बार एक नया कप बहुत ही कम पैसे में उपलब्ध हो जाता है। लेकिन इनके बहुत अधिक दुष्प्रभाव भी हैं। प्लास्टिक के कप्स में Bisphenol-A या BPA नाम का एक पदार्थ पाया जाता है और ये कई सारे कैंस आदि के अंदरूनी परतों में भी पाया जाता है। इस Bisphenol-A के कारण जो ये पदार्थ है, अगर इसमें प्लास्टिक कप्स में हम गर्म खाना या द्रव्य पदार्थ जैसे कॉफ़ी, चाय आदि डालते हैं तो ये बहुत सूक्ष्म मात्रा में उस खाने के अंदर मिल भी सकता है और जितना ज़्यादा उस खाने का टेम्परेचर होगा उतनी इसकी चांसेस बढ़ जाते हैं। जो जानवरों के ऊपर कुछ शोध किए गए हैं जिनमें कि ये जो BPA पदार्थ है ये हार्मोन ईस्ट्रोजन के जैसे कार्य करता है और इसके कारण मानसिक विकास में बदलाव, इन जानवरों में एक आक्रामक व्यवहार, साथ ही साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता की कमी और प्रजनन जो क्षमता है उसके ऊपर भी असर देखा गया है। एक अनुमान के अनुसार अकेले अमेरिका में ही हर साल 2,500 करोड़ कॉफ़ी कप्स फेंके जाते हैं और 25 लाख प्लास्टिक की बोतलें हर घंटे फेंकी जाती हैं और इनमें से बहुत कम या चौथाई से भी कम ही रिसाइकिल हो पाती हैं। संयुक्त राष्ट्र ने एक 2006 में जारी रिपोर्ट में कहा था कि समुद्र के हर प्रत्येक वर्ग मील में करीब 46,000 टुकड़े प्लास्टिक के हैं और ये प्लास्टिक के टुकड़े ज़ाहिर तौर पर फिर समुद्री जीवों में भी पाए जाते हैं और पर्यावरण को और पूरे इकोसिस्टम को दूषित करते हैं। भारत में भी इनका प्रचलन तेज़ी से बढ़ता जा रहा है और कुछ ही समय में ये जो क्वांटिटी है जो हम प्लास्टिक की बोतलों और कप्स की यूज़ कर रहे हैं ये इसी मात्रा में होंगी और इनको निस्तारित करना एक बहुत बड़ी समस्या बनता जाता है, क्योंकि ये प्लास्टिक जो है ये डीकम्पोज नहीं होता और सैकड़ों सालों तक भी उसी प्रकार रहता है। और ज़ाहिर तौर से 2006 से 2015 तक इनका प्रचलन कहीं अधिक बढ़ा है। क्योंकि इनका निस्तारण बहुत मुश्किल है, इसलिए जो प्लास्टिक कप्स या बोतलें अपशिष्ट भराव क्षेत्र या लैंडफिल्स में डाले जाते हैं, उनमें से भी रिसाव होने के कारण जो हमारा भूजल है वो भी प्रदूषित होता है। इसके अतिरिक्त ये तो हम सब देखते ही हैं कि नालियाँ भी जाम होती हैं, जगह जगह दुर्गंध मारते कचरे के ढेर भी दिखाई देते हैं। तो कुल मिलाकर जो प्लास्टिक के कारण सेहत पर दुष्प्रभाव होता है वो धीरे धीरे ही होता हो, लेकिन ये शोध में पाया गया है कि इसके दुष्परिणाम पॉसिबल हैं और जो इसका पर्यावरण पर प्रभाव है वो तो तुरंत ही देखने में आता है। इसलिए हम सबको ज़रूरत है कि हम कुछ ऑल्टरनेटिव्स और कुछ उपाय यूज़ करें, जैसे कि पॉलीथीन की जगह थैलों का प्रयोग करें, अपनी बोतल को खुद लेके चलें, जिससे कि प्लास्टिक कप्स और बोतलों का प्रयोग कम कर सकें।